नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं Grand Yotis Secret कई बार ऐसा होता है हमें पता नहीं चलता हमारे उपर तंत्र क्रियाएं की गई है और जीवन में मुश्कले हैं कि कम ही नहीं हो रही तो ऐसे में सोचने पर विवस होना ही पड़ता है आखिर ऐसा क्यों हो रहा है तो आज हम आपको जादू टोने तंत्र क्रिया अगर किसी ने किया है आपके उपर तो इसके कुछ लक्षन होते हैं अगर ये लक्षन आपसे मैच करता है तो इस तंत्र क्या से बाहर कैसे निकले इसके भी आपको रास्ते बताएंगे तो जैसे सकातमक उडजा होती है इसी तरह नकातमक उडजा भी होती है अगर positivity है तो negativity है देवता है तो असूर भी है उसी तरह इस ब्रह्मानड के अंदर दो ही ताकत कारे करती है और वो ताकत जब निगेटिव चीजें बढ़ जाती है तो आपके जिवन में परिसानिया आ जाती है क्योंकि बुरा करने के लिए किसी का लोग दानवों की मदद लेते हैं और ये काफी सकती साली भी होते हैं हलाकि देपताओं को परसंद करना थोड़ा मुस्किल है पर दानव जल्दी परिशन हो जाते हैं जल्दी इसके परिणाम देने लगते हैं कई बार ऐसा होता है कि आप कोई कारे सिद्ध करना चाहते हैं लेकिन वो कारे आपको पूरा नहीं होता तो कैसे आप जानेंगे कि आपके उपर गरहों की पीड़ा है या फिर किसी ने कुछ करवाया है आज हम आपको यहीं बताएंगे तो चलिए हम लक्षनों से जानेंगे कि आपके उपर काला जादू हुआ है निगेटिव एनर्जी किसी ने करवाया है आपके उपर परभाव छोड़ दिया है या फिर आपके उपर किसी तरह का कोई गरहों की पिडा है तो सबसे पहले जादू टोना होने के लक्षन सबसे पहले मन मस्तिक्स पर असर करते हैं अगर आपके उपर जादू टोना हुआ है तो मांसिक रूप से आप औसांत हो जाएंगे इसका मतलब बार बार बेवज़ा की चीजों में दिमाग जाएगा मन बेचैन रहेगा बेवज़ा उल्जने होंगी आप पूरी तरह से दिमाग का उप्योग नहीं कर पाएंगे क्योंकि जहां सकात्मा कुर्जा होती है वहां सुकून होता है अगर आपको लगे कि आप बेवज़ा परिसान है दिमाग का जैसे कोई कार ही करने में आपको मन नहीं लगता तो इसका मतलब है किसी ने कुछ आपके उपर किया है कई बार तो लोग खाने पीने की बस्तू में मिला कर लोगों को खिला पिला देते हैं और लोगों को एहसास नहीं होता जब मन में उथल पुथल मस्ती है तो समझ में आता है कि कुछ बुरा हुआ है तो दूसरा यह है कि बे बज़ा आपके घर में लड़ाई जगड़े बढ़ जाएंगे आप लोगों में आपस में जितना प्रेम था उतना ही जादा नफरत हो जाएगा इसका भी मतलब हो कि आपके घर परिवार के खुसियों से किसी को इर्षिया है और आपके उपर लोगों कि मतलब यह है कि आपके घर के लोगों जादू टूना करवाएं दिक्ड़िकला इसका मतलब खार कारें लिए में Гवा兩 मे ने मिले तो इसका वी है निगेटिव ताकत की वजहर से ऐसा हो रहा है कि अब जादू टोना होने पर व्यक्ति कुद को कटा कटा महसूस करता है दुनिए दारी से इसे लोहों को मतलब नहीं होता अकेला रहता हैा ख्षारबू सान्त Карता है अपने अपने बाते करेगा अपने रोऀगा अपनी से बूलेगा पता ही नहीं वो किस ख़याल में खोया है मन की बेचैनी इसे बार-बार मारती हैं तो ऐसा लक्षन भी बताता है कि आपके उपर जादू टोना किया है अगर आपके घर परिवार बे कोई ऐसा बेक्टि ऐसा कर रहा है तो समझ ले उसके ऊपर किसे ने कुछ किया है कुछ खिला दिया है चाय कॉफी पानी के सहरे ही सही पर खिला दिया है अगर आपको एहसास हो कि आपके पीछे कोई है इसका मतलब भी होता है कि सच में कोई होता है बले आपको ना दिखे आपको आप खाना खा रहे हैं आपको लग रहा है जैसे आपके आसपास कोई खा रहा है आपको दीख नहीं रहा है लेकिन आपको ऐसा हिसास होता है कोई है इसका मतलब है कुछ न कुछ है ऐसी नेगेटिव एनर्जी जो आपके पास है आपके लिए ये सही नहीं है कुछ लोग रात में सपने में देखते हैं कि कोई आपको बुला रहा है ये भी सही नह जाता है क्योंकि इसका मतलब है कि प्रचंड तंत्र क्रियां आपके उपर हुई है तो ऐसे में आपको तुरंत इन चीजों से बाहर निकलने के लिए पुझापाट घर में करवाना चाहिए किसी खास हिस्से में सर में हमेशा दर्द रहे या कोई सरीर में दर्द रहे तो इसक प्रचंड पास जाने से भी आपको इसका इलाज ना मिले खासकर ना भी की नीचे दर्द हो ना तो यह प्रॉब्लम बताता है कि किसी ने आपके उपर तंत्र क्रिया कर बादिया आपका पेट के पेटकी में जब दर्द होने लगता है घर में रखी भी चीजें आपको एक पाल काट कर ले जाता है तो ऐसे कोई कपड़ा चोरी कर लेता है तो जादू टोना के असर से घर में मांगली कारे नहीं होते बिवा नहीं होना बच्चे संतान प्राप्ती नहीं होना यह सब जादू टोने का असर होता है लाग कमालो लाग बचत कर लो पर पैसे नहीं बच दवाईयों में खर्च दहुदर खर्च तो इसका भी मतलब है कि आपने आपके ऊपर किसी ने तंत्र मंत्र से आपके जीवन की जो आपका एक तरक्की का रास्ता है इसको बांध दिया है किसी ने बड़ा पथल बांध कर पानी में डाल दे तो इस कहते हैं इसे सरीर काम नहीं बंढ चिरता जाता हैил को बहुतन है अगे अगज़ को बांध देते हैं लोग तो सवास्त में बार परिशान आती है अगर आप रात में सhap आभ डराबने देखते हैं तो भी इसका मतलब होता है किसी ने जाद।irona आपके ऊपर किया है तो इन कई बारह के कुछ आपको लगए का किने आपको आवाज दिया पर कोई होता नहीं है इसलिए कहा जाता है कि धिन हो यहां पर बहुत ज़्यादा परेसानी होती है क्योंकि ऐसे में आपको तुरंथ इसकी सांती करानी चाहिए। अगर आपका नौकरी छूट जाए, बिजनस ना चले तो पूरी तरह से आपके वेबसाइट को लोगों ने बान दिया ऐसा समझना चाहिए। आपके में तान्तखर लाज किया जाते हैं। अब कई वर लोगों को पता नहीं चलता है। लोग सोषते हैं कुछ बीमारी है पर ये बीमारी नहीं होती, पिचास की बात होती है, क्योंकि शरीर पर इसका असर पड़ता जाता है, प्राण नहीं कि निकलता, लेकि शरीर को बेजान कर देता है, आपको रात में सोते हैं आपको लगता है, जैसे आपका सरीर रोज कोई दबा रहा है, आपको सिफ एहसास होता है पर ऐसा होता नहीं आप लाक प्रयास करें लेकिन कोई लगता है आपको बार-बार जैसे गला दबा रहा है ये सभी चीजें अनुहब हो तो इसका तुरंट आप तांतरे के पास इलाज करा लें सरीर में चुहन का एहसास चलन का एहसास होना भी दुस्मन पुतला मारन प्रयोग करता है तो ऐसा महसूस होता है पैरों के अंदर जैसे कील चूब रहा है अगर आपको जरासा भी ऐसा हैसा होता है तुरंट आप इसका भी कोपाई करना चाहिए क्योंकि घर में जब काली ताकतों का साहिए आता है तो बीमारियां परिशाणियां हर तरह से बेखती को तबाह कर देता है आपके घर में लगा तुलसी का पौदा बारबार सुख रहा है तुरंट सांती कर Cameron क्योंकि ये जादु टोना का ही लक्चन है अगर आपके घर में अच्छा खासा इंसान है अचानक से मौत हो जाए ये भी संकेत बताता है कि किसी ने कुछ करवाया है तभी ऐसा हो रहा है कोई जानबर है अचानक मर जाए ये भी संकेत देता है कि काला साया आपके जीवन में है अगर आप एकदम से निरासाबादी से पीडित है, यानि मन में हमेशा निगेटिव खयाल आते हैं, आप बेबज़ा की उल्जुनों में फसे हैं, आपको लगता है कि घर से बाहर निकल जाए, कहीं भाग जाए, मन की सांतिक हो गई है, तो इसका भी मतलब होता है कि घर पर कि कुछ करवा दिया है, कोई कपड़े गाइब हो रहे हैं आपके बार बार, तो लोग तंध क्रियाय करने के लिए ऐसा करते हैं, तो यह तो लक्षन है, आपके ऊपर कोई भी लक्षन अगर अपलाई हो, तो आपको एक प्रियोग करना चाहिए, इन तमाम प्रिसानियों से ब पत्ता मत लीजेगा, जितना ज्यादा अच्छा उतना अच्छा, अब पत्ते को ले आइए, डंठल नहीं तोड़ना, रात में सोने के पहले, इस पान के पत्ते पर सरसों का तेल एक बुंद आगे पीछे लगा लें, यानि पान के पत्ते के सामने साइड और पीछे साइड दोनों साइड, आपको सरसों का तेल एक-एक बुंद लगाना है, और रात में सोते समय अपने सिराहने, यानि जहां पर आप सर रखते हैं, आप चाहें तो बेट पर भी रख सकते हैं किसी चीच के उपर, या आप बगल में माथे के पास, आसपास कोई टेबल बेगरा के सा जो भी बेकती पहले उठता आपके घर का, पच्चा नहीं कोई बड़ा बेकती, उसको कहिए कि वो उस पत्ते को उठा कर घर से बाहर निकल कर कही फेक दे और बिना पीछे मुड़े घर आ जाए, ये प्रियोग लगातार साथ दिन करना है, हर बार नया पत्ता होगा, फिर अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कर सब्सक्राइब जरूर कीजे और आपके कमेंट्स का भी इंतजार रहेगा, कमेंट्स में हर हर महादेब जरूर लिखेगा, ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट granddhrmasanmark.com गूगल सर्च करके आ स करते हैं, वेबसाइट का लिंक आपको डिस्की सुन में मिल जाएगा, धन्यवाद.